जी के मस्ती एम एस में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। आप लोगों ने पिछले वीडियो में जो लूसेंट ऑप्शनल का बारहवां टॉपिक मुगल काल 1526 से अठारह तक उसके चार वीडियो हो गए थे, 80 क्वेश्चन हो गए हैं। लूसेंट का तो पूरा एक्सप्लेन हो गया है मुगल काल। किरण बुक से भी अकबर तक हो गया है। आज जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब के बारे में तुम लोगों को बताएंगे और इक्यासी से सौ तक क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे लूसेंट ऑप्शनल बुक से। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यासी है कि मसनवी जो बाबर द्वारा मुस्लिम कानून के नियमों का संग्रह है, मसनवी जो बाबर द्वारा मुस्लिम कानून के नियमों का संग्रह है उसे क्या कहते हैं? तो मसनवी जो बाबर द्वारा मुस्लिम कानूनों के नियमों का संग्रह है उसे मुबायीन कहते हैं। क्या कहते हैं? मुबायीन, मुबायीन। तो ये तो इक्यासीवां क्वेश्चन हुआ। अब देखते हैं किरण बुक से जहांगीर 1605 से 1627। जहांगीर का वास्तविक नाम सलीम था। जहांगीर की मां का नाम मरियम उजमानी था, मरियम उजमानी था। अकबर सलीम को सेखो बाबा नाम से पुकारता था, सेखो बाबा। जहांगीर के गुरु अब्दुल रहीम खान खाना थे, अब्दुल रहीम खान खाना। जहांगीर का विवाह राजा भगवान दास की पुत्री मानबाई से, मानबाई से तथा मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई से हुआ था। जहांगीर का विवाह राजा भगवान दास की पुत्री मानबाई तथा मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई से हुआ था। मानबाई को सलीम ने शाह बेगम की उपाधि दी थी, शाह बेगम। किंतु बाद में उसने सलीम की किंतु बाद में उसने सलीम की आदतों से दुखी होकर आत्महत्या कर ली थी। किसने? मानबाई ने। जहांगीर 31 अक्टूबर 1605 ईस्वी को गद्दी पर बैठा, 31 अक्टूबर 1605 ईस्वी को। जहांगीर का राज्याभिषेक नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी के नाम से आगरे में हुआ। नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर। जहांगीर ने न्याय की जंजीर आगरा किले के शाह बुर्ज पर एवं यमुना तट पर लगवाई थी। न्याय की जंजीर में साठ घंटियां थीं। न्याय की जंजीर आगरा के किले शाह बुर्ज पर एवं यमुना तट पर लगवाई थी। न्याय की जंजीर में साठ घंटियां थीं। लोक कल्याण के उद्देश्य से संबंधित बारह आदेशों की घोषणा जहांगीर ने करवाई।
जहांगीर का प्रथम आदेश तमगा नामक कर वसूली पर प्रतिबंध था। तमगा नामक कर वसूली पर प्रतिबंध। जहांगीर का पांचवा आदेश शराब एवं अन्य मादक पदार्थों की बिक्री एवं निर्माण पर प्रतिबंध था। पांचवा आदेश शराब एवं अन्य मादक पदार्थों की बिक्री एवं निर्माण पर प्रतिबंध था। सप्ताह में गुरुवार एवं रविवार के दिन पशु हत्या पर प्रतिबंध था। गुरुवार एवं रविवार के दिन। जमान बेग को महावत खां की उपाधि दी गई। जमान बेग को महावत खां। जहांगीर का सबसे बड़ा पुत्र खुसरो था। खुसरो ने 1606 ईस्वी में जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। खुसरो की हत्या शाहजहां ने करवाई। सम्राट जहांगीर एवं राणा अमर सिंह के बीच 1615 ईस्वी में संधि हुई। जहांगीर के समय अहमदनगर का वजीर मलिक अंबर था। अहमदनगर का वजीर मलिक अंबर था। गोरिल्ला युद्ध पद्धति की शुरुआत मलिक अंबर ने की थी। गोरिल्ला युद्ध की शुरुआत मलिक अंबर ने की थी, अहमदनगर का जो वजीर था। मलिक अंबर ने जंजीरा द्वीप पर नौसेना गठित की थी। मलिक अंबर ने जंजीरा द्वीप पर नौसेना। 1616 ईस्वी में शहजादा खुर्रम को दक्षिण अभियान के लिए भेजा गया। शहजादा खुर्रम को सोलह सौ में, सोलह में शहजादा खुर्रम को शाह सुल्तान की उपाधि दी गई। शाह सुल्तान। जहांगीर ने खुर्रम की दक्षिण विजय से खुश होकर उसे शाहजहां की उपाधि दी। शाहजहां ने दक्षिण का सूबेदार अब्दुल रहीम खान खाना को बनाया। शाहजहां ने दक्षिण का सूबेदार अब्दुल रहीम खान खाना को बनाया। नूरजहां ईरानी मिर्जा गयास बेग की पुत्री थी, जिसका वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था। ये मेहरुन्निसा अली कुली खां यानी शेर अफगान अली कुली खां की विधवा थी। जहांगीर ने मेहरुन्निसा को सर्वप्रथम नवरोज त्यौहार के अवसर पर देखा था। जहांगीर की शादी मेहरुन्निसा से सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में हुई, ग्यारह बारह में हुई। जहांगीर ने शादी के बाद मेहरुन्निसा को नूर महल एवं नूर जहां की उपाधि प्रदान की। नूर जहां को बादशाह की बेगम 1613 ईस्वी में बनाया गया। बादशाह की बेगम 1613। जहांगीर ने नूर जहां के पिता गयास बेग को एतमादुद्दौला की उपाधि प्रदान की। गयास बेग को एतमादुद्दौला की उपाधि प्राप्त की नूरजहां प्रदान की नूरजहां के पिता। नूरजहां की मां का नाम असमत बेगम था।
असमत बेगम ने ही सर्वप्रथम इत्र बनाने की कला विकसित की थी। जहांगीर एवं नूरजहां को महावत खां ने बंदी बनाया था। जहांगीर के दरबार में William Hawkins, William Finch, Sir Thomas Roe एवं एडवर्ड टेरी यूरोपीय यात्री आए थे। William Hawkins, William Finch, Sir Thomas Roe, Edward Terry. Jahangir के पांच पुत्र थे। लाडली बेगम नूरजहां की पुत्री थी, जिसकी शादी जहांगीर लाडली बेगम नूरजहां की पुत्री थी, जिसकी शादी जहांगीर के पुत्र शहरयार के साथ हुई थी। और ये लाडली बेगम बेगम नूरजहां और उसका जो पहला पति था अली कुली खां अली, उसकी पुत्री थी। शायर यार ये जहांगीर का पुत्र था। मुगल चित्रकला अपने चरम चरमोत्कर्ष का पर जहांगीर के काल में पहुंची। जहांगीर के दरबार में प्रमुख चित्रकार मंसूर, विशनदास, मनोहर, अकारिजा एवं अबुल हसन थे। मंसूर, विशनदास, मनोहर, अकारिजा एवं अबुल हसन थे। कश्मीर का शालीमार बाग जहांगीर ने लगवाया। इकबाल नामा ए जहांगीरी मौतबिद खां ने लिखा। इकबाल नामा ए जहांगीरी मौतमिद खां ने लिखा। जहांगीर एवं एतमादुद्दौला का मकबरा नूरजहां ने बनवाया। जहांगीर की मृत्यु नवंबर 1627 में भीमवार नामक स्थान पर हुई। जहांगीर की मृत्यु नवंबर 1627 में भीमवार नामक स्थान पर हुई। जहांगीर को रावी नदी के किनारे शाहदरा में दफनाया गया। जहांगीर को रावी नदी के किनारे शाहदरा में दफनाया गया। शाहजहां नूरजहां को दो लाख रुपए वार्षिक पेंशन देता था। तो ये तो हो गया जहांगीर। अगला है शाहजहां शाहजहां सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी तक। देखिए, शाहजहां फरवरी 1628 ईस्वी में राजगद्दी पर बैठा। शाहजहां का वास्तविक नाम शाहजादा खुर्रम था। शाहजहां का विवाह अर्जुमंद बानो बेगम से हुआ। अर्जुमंद बानो बेगम से हुआ। अर्जुमंद बानो बेगम को शाहजहां ने मलिका ए जमानी की उपाधि प्रदान की। मलिका ए जमानी। अर्जुमंद बानो बेगम को मुमताज महल के नाम से जाना जाता है। अर्जुमंद बानो बेगम को मुमताज महल के नाम से। हुमायूं के मकबरा को ताजमहल का पूर्ववर्ती माना जाता है। शाहजहां ने मुमताज की याद में ताजमहल के नाम से स्मारक बनवाया। मुमताज महल आसफ खां की पुत्री थी। शाहजहां अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहिब किरण ए सानी उपाधि के साथ गद्दी पर बैठा। शाहजहां अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहिब किरण ए सानी, अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहिब किरण ए सानी उपाधि के साथ गद्दी पर बैठा। शाहजहां ने महावत खां को खान खाना की उपाधि प्रदान की।
सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में पुर्तगालियों के प्रभाव को समाप्त करने के लिए शाहजहां ने उनके हुगली व्यापारिक केंद्र पर अधिकार कर लिया। सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में। सिखों के छठे गुरु गुरु हरगोविंद का शाहजहां से संघर्ष हुआ। सिखों के छठे गुरु गुरु हरगोविंद का शाहजहां से संघर्ष हुआ। शाहजहां ने दक्षिण का सूबेदार औरंगजेब को नियुक्त किया। औरंगजेब ने दक्षिण की राजधानी औरंगाबाद को बनाया। खान देश की राजधानी बुरहानपुर थी। खान देश की राजधानी बुरहानपुर थी। औरंगजेब ने दक्षिण भारत को चार सूबों में बांटा। बरार की राजधानी इलिचपुर थी। बरार की राजधानी इलिचपुर थी और तेलंगाना की राजधानी नांदेड़ थी। औरंगजेब ने दक्षिण में भूराजस्व व्यवस्था का दायित्व मुर्शिद कुली खां को सौंपा। मुर्शिद कुली खां। मीर जुमला का वास्तविक नाम मीर मोहम्मद सैयद था। मीर जुमला का वास्तविक नाम मीर मोहम्मद मीर जुमला का वास्तविक नाम मीर मोहम्मद सैयद था। मीर जुमला ने शाहजहां को कोहनूर हीरा भेंट किया था। मीर मोहम्मद मीर जुमला ने शाहजहां ने मीर जुमला को दक्षिणी सूबों का प्रधानमंत्री पद दिया। मुगल आधिपत्य के समय गोलकुंडा विश्व के सबसे बड़े हीरा विक्रेता बाजार के रूप में प्रसिद्ध था। गोलकुंडा। शाहजहां के मध्य एशिया विजित करने के लिए शहजादा मुराद एवं औरंगजेब को भेजा। औरंगजेब पहली बार उन्नीस सोलह सौ छत्तीस से सोलह सौ चौवालीस ईस्वी तक और फिर सोलह सौ बावन से सोलह सौ सत्तावन ईस्वी तक दक्षिण का सूबेदार रहा। छत्तीस से चौवालीस, बावन से सत्तावन। शाहजहां की सात, चार लड़के एवं तीन लड़कियां, तो सात संतानें थी शाहजहां की। शहजादा शाहजहां शाहजहां की सात संतानें थी तो शाहजहां के चार पुत्रों में सर्वाधिक उदार दारा दारा शिकोह था। शाहजहां ने दारा शिकोह को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था। शाहजहां ने मयूर सिंहासन का निर्माण बेबा दल खां से करवाया था। बेबा दल खां। मुगल शासक शाहजहां को निर्माताओं का राजकुमार कहा जाता है। वास्तुकला की दृष्टि से शाहजहां का काल स्वर्ण युग कहलाता है। विश्व का सबसे महंगा कोहनूर हीरा शाहजहां के तख्ते तख्ते हाउ तख्ते ताउस यानी मयूर सिंहासन में लगा था। कोहनूर हीरा शाहजहां के तख्ते ताउस मयूर सिंहासन में लगा था। दिल्ली की जामा मस्जिद शाहजहां ने बनवाई। शाहजहां ने दाम और आधा के मध्य आना का नए सिक्के का प्रचलन करवाया। दाम और आधा के मध्य आना का नया सिक्का प्रचलित प्रचलित करवाया। लगान वसूली को ठेकेदारी प्रथा का आरंभ शाहजहां ने किया। लगान वसूली की ठेकेदारी प्रथा का आरंभ शाहजहां ने किया। शाहजहां ने 1636 से सोलह सौ सोलह सौ छत्तीस सैंतीस में सिजदा एवं पाबोस प्रथा समाप्त कर दी। सिजदा एवं पाबोस प्रथा। शाहजहां ने इलाही संवत के स्थान पर हिजरी संवत चलाया। इलाही संवत के स्थान पर हिजरी संवत। गंगा लहरी तथा रस गंगाधर के लेखक पंडित जगन्नाथ महाकविराय। गंगा लहरी एवं रस गंगाधर के लेखक पंडित जगन्नाथ शाहजहां के राजकवि थे। चिंतामणि, कविंद्राचार्य और सुंदरदास भी शाहजहां के दरबार में हिंदू लेखक थे। चिंतामणि, कविंद्राचार्य और सुंदरदास हिंदू लेखक। दक्षिण का टोडरमल मुर्शिद कुली खां को कहा जाता है। दक्षिण का टोडरमल मुर्शिद कुली खां को कहा जाता है। शाहजहां के शासन के 20 वर्षों का इतिहास अब्दुल हमीद लाहौरी ने पादशाहनामा में लिखा है। अब्दुल हमीद लाहौरी ने पादशाहनामा में लिखा है 20 वर्षों का इतिहास शाहजहां के शासन का। महाभारत का फारसी अनुवाद रज्मनामा के नाम से किया गया। मुगल काल में संगमरमर जोधपुर के मकराना से लाया जाता था। शाहजहां के दरबार के प्रमुख चित्रकार मोहम्मद फ़कीर एवं मीर हासिम थे। मोहम्मद फ़कीर एवं मीर हासिम थे। शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण उस्ताद ईसा खां की देखरेख में करवाया। उस्ताद ईसा खां। ताजमहल का नक्शा यानी खाका उस्ताद अहमद लाहौरी ने तैयार किया था। उस्ताद अहमद लाहौरी ने तैयार किया था। शाहजहां ने लाहौरी को नादिर उल अस्र की उपाधि दी थी। नादिर उल अर्श की उपाधि दी थी। शाहजहां के बीमार पड़ने पर प्रथम उत्तराधिकार युद्ध फरवरी सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में बहादुरपुर में हुआ। शाहजहां के बीमार पड़ने पर प्रथम उत्तराधिकार युद्ध फरवरी सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में बहादुरपुर में हुआ। उत्तराधिकार की अंतिम लड़ाई अप्रैल सोलह सौ उनसठ ईस्वी में दारा एवं औरंगजेब के बीच हुई। उत्तराधिकार की अंतिम लड़ाई अप्रैल सोलह सौ उनसठ ईस्वी में दारा एवं औरंगजेब के बीच में हुई। दारा को इस्लाम धर्म की अवहेलना करने के आरोप में मृत्युदंड मिला। दारा शिकोह ने अपना जीवन अलवर यानी राजस्थान के कंकवाड़ी किला में बिताया, जिसे जयसिंह द्वितीय ने बनवाया था। कंकबाड़ी किला में, कंकबाड़ी किला में बिताया, जिसे जयसिंह द्वितीय ने बनवाया था। औरंगजेब ने शाहजहां को कैद कर आगरा के किले में रखा था। शाहजहां की मृत्यु जनवरी सोलह ईस्वी में हुई। जनवरी सोलह ईस्वी में हुई। शाहजहां की अर्थी को साधारण नौकरों एवं हिजड़ों ने कंधा दिया। शाहजहां की अर्थी को साधारण नौकरों एवं हिजड़ों ने कंधा दिया। अगला आया औरंगजेब। लास्ट शासक है आज का औरंगजेब, सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात तक।
देखिए, औरंगजेब सर्वप्रथम जुलाई सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को गद्दी पर बैठा। औरंगजेब का दूसरी बार राज्याभिषेक जून सोलह सौ उनसठ में हुआ। पहला सोलह सौ जुलाई सोलह सौ अट्ठावन में, दोबारा जून सोलह सौ उनसठ को। औरंगजेब मुमताज महल का पुत्र था। औरंगजेब ने प्रथम युद्ध ओरछा के जुझार सिंह के विरुद्ध लड़ा था। औरंगजेब ने सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में हिंदू त्योहारों और उत्सवों को मनाए जाने पर रोक लगा दी। पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में शिवाजी एवं जयसिंह के बीच हुई, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। मदन्ना और अकन्ना, मदन्ना और अकन्ना गोलकुंडा के शासक अबुल हसन के मंत्री थे, मदन्ना और अकन्ना। शिवाजी को कैद कर जयपुर भवन में रखा गया था। यहीं से शिवाजी गुप्त रूप से फरार हो गए। औरंगजेब के विरुद्ध मथुरा का जाट विद्रोह जाट नेता गोकुल के नेतृत्व में सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ। मथुरा का जाट विद्रोह गोकुल के नेतृत्व में सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में। सिकंदरा स्थित अकबर के मकबरे को राजा राम ने लूटा। सिकंदरा स्थित अकबर के मकबरे को राजा राम ने लूटा। भरतपुर राजवंश की नींव चूड़ामल ने डाली, चूड़ामल ने डाली। गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने कराई। औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता था। औरंगजेब ने असम जीतने का कार्य मीर जुमला को सौंपा। औरंगजेब के समय हिंदू मनसबदारों की संख्या लगभग तैंतीस प्रतिशत थी। औरंगजेब ने अपने शासन का आधार कुरान को बनाया। औरंगजेब ने जजिया कर सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में लगाया। जयसिंह ने राजपूतों पर से जजिया कर हटाने के बदले औरंगजेब को आदलपुर एवं बेदनौर दो क्षेत्र दिए, आदलपुर एवं बेदनौर। बनारस के विश्वनाथ मंदिर और मथुरा के केशव राय मंदिर, बनारस के विश्वनाथ मंदिर और मथुरा के केशव राय मंदिर औरंगजेब ने सोलह सौ उनहत्तर में तुड़वाए। औरंगजेब ने सिक्के पर कलमा खुदवाना, नवरोज का त्यौहार मनाना, भांग की खेती करना, नाच गाना, झरोखा दर्शन एवं तुलादान पर प्रतिबंध लगा दिया। औरंगजेब ने शरीयत के विरुद्ध लिए जाने वाले लगभग अस्सी करों को समाप्त कर दिया, शरीयत के विरुद्ध। औरंगजेब का मुख्य लक्ष्य दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम में परिवर्तित करना था, दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम में। औरंगजेब ने बीजापुर को सोलह सौ छियासी ईस्वी तथा गोलकुंडा को सोलह सौ सत्तासी ईस्वी में, सोलह सौ छियासी में बीजापुर और सोलह सौ सत्तासी में गोलकुंडा को मुगल साम्राज्य में मिलाया। औरंगजेब की मृत्यु अहमदाबाद में मार्च 1707 ईस्वी में हुई। औरंगजेब को दौलताबाद स्थित फकीर बुरहानुद्दीन की कब्र के अहाते में दफनाया गया।
औरंग औरंगजेब को दौलताबाद स्थित फकीर बुरहानुद्दीन की कब्र के अहाते में दफनाया गया। तो ये तो आज जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब के बारे में हुआ। अगले पार्ट में आएगा किरण बुक से मुगल शासन व्यवस्था के बारे में। और आप देखते हैं बयासीवां क्वेश्चन। बयासी क्वेश्चन कहता है, औरंगजेब औरंगजेब द्वारा चलाए जिहाद का अर्थ। तो औरंगजेब द्वारा चलाए जिहाद का अर्थ दारुल उल इस्लाम था, दारुल उल इस्लाम, है ना। अभी हमने बताया औरंगजेब दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम में परिवर्तित करना था। तिरासी है दिल्ली के लाल किले का निर्माण शाहजहां ने करवाया। चौरासी है हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों का तिथि अनुसार सही क्रम अंकित करें। तो पहले दौरा का युद्ध, फिर चौसा का युद्ध, फिर बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध, फिर सरहिंद का। दौरा, चौसा, कन्नौज कन्नौज या बिलग्राम और फिर सरहिंद। अगला क्वेश्चन है, किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? तो ए एल श्रीवास्तव ने, ए एल श्रीवास्तव ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल का स्वर्ण युग कहा है, स्वर्ण युग कहा है। अगला है, पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया था। तो पटना को प्रांतीय राजधानी शेरशाह ने बनाया था। मयूर सिंहासन यानी तख्त ए ताउस पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो मयूर सिंहासन तख्त ए ताउस पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह मोहम्मद शाह या, या रंगीला था, मोहम्मद शाह उर्फ रंगीला। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण उसकी सैन्य कुशलता था। मुख्य कारण सैन्य कुशलता था, और भी कुछ काम थे जैसे उसकी घुड़सवार सेना भी अच्छी थी, तो तुलगमा प्रथा अच्छी थी, अफगानों की आपसी खुद फूट थी, लेकिन सबसे मुख्य कारण उसकी सैन्य कुशलता थी। नवासी क्वेश्चन है, जाब्ती प्रणाली किसकी उपज थी? तो जाब्ती प्रणाली शेरशाह की उपज थी। क्वेश्चन नब्बे कह रहा है, जवा जवाबित का संबंध किससे था? तो जवाबित का संबंध राज कानून से था। जवाबित का संबंध राज कानून से था। इक्यानवे है, ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? तो ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ कंधार था, कंधार। मुमताज महल का असली नाम, तो मुमताज महल का असली नाम अर्जुमंद बानो बेगम, अर्जुमंद बानो बेगम। तिरानवे क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? तो औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता है। चौरानवे, अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? तो पंचमहल का नक्शा जो अकबर ने बनवाया है उसका नक्शा बौद्ध विहार की तरह है। पचानवे, अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर था, उनके पिता का नाम था। तो अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर था, उनके पिता का नाम अकबर शाह द्वितीय था। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस ग्रह से स्थापित किए वह था कछवाहों से। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस ग्रह से यानी जिस घर से स्थापित किए वह था कछवाहों से। सत्तानवे क्वेश्चन, औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजित किया था वे थे बीजापुर एवं गोलकुंडा। हैं, सोलह सौ छियासी में गोलकुंडा और सोलह सौ सत्तासी में सोलह सौ सत्तासी में गोलकुंडा और सोलह सौ छियासी में बीजापुर। अगला क्वेश्चन है, मुगल बादशाहों में किसने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी? तो जहांगीर ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, मुगलों ने नवरोज या नवरोज का त्यौहार लिया, पारसियों से यह त्यौहार लिया गया है नवरोज या नवरोज का मुगलों ने। सौ और अंतिम क्वेश्चन, कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? तो राबिया उद दौरानी का मकबरा या बीबी का मकबरा, राबिया उद दौरानी का मकबरा या बीबी का मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है। तो, तो सौ तक क्वेश्चन हुए और किरण बुक से सारा एक्सप्लेन हुआ। तो बार बार इस।